नमस्कार किसान भाइयों, Kisaan Helpline YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपको चिया सीड्स की खेती के बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे। यदि आपने Kisaan Helpline चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नई नई जानकारी समय पर और जल्दी मिलती रहे। चिया बीज की खेती की संपूर्ण जानकारी। साल्विया हिस्पैलिका चिया बीज का वैज्ञानिक नाम है। आमतौर पर यह चीन के रूप में जाना जाता है और यह टकसाल परिवार लामियासी से एक फूल वाला पौधा है जो मध्य और दक्षिणी मैक्सिको और ग्वाटेमाला के मूल निवासी है। यह एक छद्म शेष माना जाता है। मुख्य रूप से इसकी खाद्य हाइड्रोफिलिक चिया बीज के लिए खेती की जाती है, जिसे पश्चिमी दक्षिण अमेरिका, पश्चिमी मैक्सिको और दक्षिण पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका के कई देशों में भोजन के रूप में उगाया जाता है। अब चिया सीड की खेती भारत में मंदसौर और नीमच और कुछ जिलों में होने लगी है। ये फसल रबी के समय अक्टूबर और नवंबर माह में लगाई जाती है। बुवाई का समय अक्टूबर और नवंबर माह में इसकी बुवाई करना उचित माना जाता है। बीज की मात्रा, इसमें बीज की मात्रा एक से डेढ़ किलोग्राम प्रति दो बीघा रखी जाती है। बुवाई का तरीका, चिया सीड्स की बुवाई छिटकवां विधि से या लाइनों में की जाती है, परंतु लाइनों में बुवाई करना अधिक उपयुक्त रहता है। बुआई के समय यदि खेत में नमी की मात्रा कम हो तो हल्की सिंचाई बुआई के उपरांत की जा सकती है। दूरी, बोने की दूरी 30 सेंटीमीटर रखकर बुवाई करें। अंकुरण के पश्चात 15 से 20 दिन के पश्चात पौधों की दूरी 15 सेंटीमीटर कर दे। गहराई, बीज को डेढ़ सेंटीमीटर से अधिक गहरा न बोए, अन्यथा बीज के जमाव पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। बीज उपचार, बीज जनित रोग जड़ गलन की रोकथाम हेतु बीज को ढाई ग्राम किलोग्राम बीज की दर से केप्टान या थीरम फफूंदनाशक से उपचारित करना चाहिए। जलवायु, चिया बीज के लिए मध्यम तापमान की जरूरत होती है। मध्य प्रदेश और राजस्थान का तापमान इस फसल के लिए सबसे अच्छा होता है। भूमि, चिया बीज की खेती सभी तरह की मिट्टी में की जा सकती है, लेकिन इसकी खेती के लिए उत्तम जल निकास वाली हल्की भुरभुरी और रेतीली मिट्टी उपयुक्त होती है। खेत की तैयारी, चिया बीज के भरपूर उत्पादन के लिए भूमि को अच्छी तरह से तैयार करना जरूरी है। इसके लिए पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से तथा बाद में दो से तीन जुताइयां कल्टीवेटर से करके खेत को भुरभुरा बना लेना चाहिए। इसके पश्चात पाटा लगाकर मिट्टी को बारीक कर कर खेत को समतल करें। इसके पश्चात अच्छे अंकुरण के लिए बुवाई से पूर्व खेत में उचित नमी होना आवश्यक है, इसलिए खेत को पलेवा देकर बुवाई करना अच्छा रहता है। खाद एवं रासायनिक उर्वरक, खाद एवं उर्वरक की मात्रा खेत की मिट्टी परीक्षण करवाकर ही देनी चाहिए। चिया की अच्छी पैदावार के लिए 10 टन गोबर की खाद या कंपोस्ट खाद डालना चाहिए। इसके अतिरिक्त सामान्य उर्वरता वाली भूमि के लिए प्रति हेक्टेयर 40 kilogram nitrogen, 20 kilogram phosphorus, 15 kilogram potash का तत्व के रूप में प्रयोग किया जाता है।
नाइट्रोजन की मात्रा दो बराबर भागों में बुआई से 30 व 60 दिन के अंतर पर खड़ी फसल में सिंचाई के साथ डालना चाहिए। एनपीके का तत्व के लिए नीम खली और नीम पाउडर का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ चिया सीड्स की ऑर्गेनिक खेती के लिए नीम खली और नीम ऑयल सबसे उत्तम है। फसल सुरक्षा मुख्य कीट व रोग निम्न है। कटवा इल्ली या इल्ली पौधे को जमीन के पास से काटकर नुकसान पहुंचाती है तथा पत्तियों को भी खुजती है। इसकी रोकथाम के लिए क्लोरोपायरीफास 20 ईसी दवा का ढाई मिलीलीटर पानी के हिसाब से मिलाकर छिड़काव करें। खरपतवार नियंत्रण चिया सीड्स की फसल लेने तथा खेत को खरपतवार से मुक्त रखने के लिए दो तीन निराई गुड्ढाई की जरूरत पड़ी है। लगभग हर तीस दिन के अंतर पर निराई गुड्डाई की जानी चाहिए। पहली निराई गुड्डाई के समय फालतू पौधों को निकाल देवें। सिंचाई फसल की जरूरत अनुसार सिंचाई कर देना चाहिए। फसल कटाई चिया सीड्स की फसल लगभग 100 से 115 दिन में पककर तैयार हो जाती है। कटाई के लिए तैयार फसल को पूरे पौधे से उखा डेचा लिया जाता है और खलिहान में पाँच से छह दिन तक सुखाने के लिए रखते हैं। सुखाने के पश्चात थ्रेशर मशीन में निकल लिया जाता है। उपज दो बीघा खेत से औसतन पाँच से छह प्रति क्विंटल की उपज प्राप्त की जा सकती है। चिया बीज के लिए संपर्क।